सवाल ये उठता है कि किस प्रकार के Cancer पक्का ठीक हो जाएंगे। दूसरी बड़ी बात यह है कि इसको डायग्नोस कैसे किया जाए। जैसे मुझे छोटी मोटी बीमारी कुछ भी होती है, पेट में दर्द होता है तो पेट में दर्द होता है, नॉर्मली लगता है कि मैं कल ठीक हो जाऊंगा। तो मुझ कई ऐसे लोग भी आ, सामने आते हैं जिनको पता चलता है कि उन्हें कुछ पता ही नहीं चला और फोर्थ स्टेज का Cancer निकल गया, थर्ड स्टेज का Cancer निकल गया। तो ये हो कैसे जाता है कि स्टेज इतना ऊंचा चला जाता है और लोगों को पता नहीं चलता?
इसमें हमें सिर्फ और सिर्फ जागरूक रहने की ज़रूरत है। मेरी गुजारिश यह रहेगी कि आप दो तीन चीज़ें समझ लें। Cancer ऑन एन एवरेज उम्र की बीमारी है, ऑन एन एवरेज। सारे Cancer नहीं, Cancer किसी भी एज में हो सकता है, बट ऑन एन एवरेज उम्र की बीमारी है। जितनी ज़्यादा उम्र होगी उतना Cancer होने की संभावना ज़्यादा रहेगी, नंबर वन। नंबर टू, हमें ध्यान रखना है, आप अपने शरीर को, उम्र की मैं बात कर रहा हूँ, उम्र का मतलब 40 साल, 50 साल, 60 साल, 70 साल, जितना ज़्यादा उम्र होगी उतनी संभावना रहेगी। अगर आप अपने शरीर को, अगर आपकी उम्र 40-50 साल है, आप अपने आप को भली भांति समझते हैं कि आप कौन हैं, आप कैसे हैं, कैसे दिखते हैं, आपका शरीर कितना सीधा कितना टेढ़ा है, कहाँ आपको सूजन है कहाँ नहीं है, ये आप अपने आप को अच्छी तरह से समझते हैं। मेरी गुजारिश ये रहेगी कि अगर आपकी उम्र हो रखी है, अगर आपको किसी भी तरह का अपने आप में बदलाव दिखता है, फॉर एग्जाम्पल आप नॉर्मल व्यक्ति है, आपको खांसी नहीं आती, आपको खांसी आना चालू हो गई। आप नॉर्मल व्यक्ति है, आपका वज़न एक फिक्स वज़न है, गिरना चालू हो गया, आपको बुखार नहीं आना चाहिए, अगर बुखार आ भी गया तो दो दिन में बुखार वायरल चला जाता है, बुखार सात दिन हो गए नहीं जा रहा है। आपको कहीं से बॉडी से खून नहीं जाना चाहिए, आपको अचानक खांसी आई, कफ में खून दिखने लग गया, पेशाब लाल कलर की होने लग गई, तो यह आपको कल नहीं था, आप अपने शरीर को अच्छी तरह से जानते हैं। अगर कोई भी ऐसा सिम्टम आपको नज़र आता है, दो दिन चार दिन उसको ऑब्जर्व करें, मगर अगर आपकी उम्र थोड़ी सी भी ज़्यादा है चालीस साल से, इस सिम्टम को दो तीन दिन में अगर वो नहीं जा रहा है तो उसको तवज्जो दें और अपनी जांच शुरू कराएं। अगर हम सिर्फ इस बात पे ध्यान रखेंगे कि मैं ऐसा दिखता हूं मगर कल मुझे ये नहीं था, अगर हम यही चीज़ पकड़ लेंगे तो हम Cancer को जल्दी पकड़ पाएंगे। और ऑन एन एवरेज हर Cancer जो जल्दी की अवस्था में पकड़ा जाता है वो उसका इलाज संभव है।
उसका इलाज संभव है। तो इलाज में मॉडर्न टेक्नोलॉजी का भी रोल होगा डॉक्टर, क्योंकि आपने पिछले 40 सालों से Cancer पेशेंट का इलाज किया है, आपके पास वास्ट एक्सपीरियंस है, कई लोगों को आपका आपने इलाज किया है। सवाल ये उठता है कि आज से 10 साल पहले, 20 साल पहले, 30 साल पहले और अब में कितना बड़ा फर्क है, इसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी का क्या योगदान है? जब आप ट्रीट करते हैं तो अब आपको लगता है कि आप बिल्कुल वेल इक्विप्ड हैं, आपके पास तमाम वो टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से ना केवल आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं बल्कि आप क्योर भी कर सकते हैं।
आपने बिल्कुल सही कहा, आज हमारे पास वो सुविधाएं हैं जो हमारे पास 40 साल पहले नहीं थी। 40 साल पहले मेरी जेब में 4 या 5 गोलियां या दवाई या इंजेक्शन थे जिससे मुझे सारे Cancer का इलाज करना पड़ता था। आज मेरे पास इतनी दवाई गोलियां, इतने इंजेक्शन हैं, नई टेक्नोलॉजी है, टारगेटेड थेरेपी है, इम्यूनोथेरेपी है, इतनी ज़्यादा है कि उनको सबको याद रखना तक मुश्किल होने जा रहा है। तो बहुत सारी दवाइयाँ आ गई है, साइंस बहुत आगे बढ़ गया है। ये सिर्फ दवाइयों में नहीं, मगर दवाइयों से हम मेजॉरिटी Cancer कंट्रोल कर पाते हैं। ऐसी सर्जरी में आज आधुनिक तकनीक आ गई है कि बड़े से बड़े ऑपरेशन सरल तरीके से किए जा सकते हैं। बहुत सारी नई टेक्निक आ गई है। पहले मरीज को 4 घंटे का ऑपरेशन करना या बेहोश रखना असंभव था। आज जो 4 घंटे का ऑपरेशन था वो ऑपरेशन ही 1 घंटे में ख़त्म हो जाता है। नई तकनीक आ गई है। रेडिएशन की नई तकनीक आ गई है। पहले जब हम रेडिएशन करते थे तो हमें करीब करीब समझ लीजिए पूरे शरीर के किसी हिस्से का सिकाई, जिसको हम रेडिएशन कहते हैं, करना पड़ता था। आज हम अगर 2 मिलीमीटर की गठान है तो हम 2 मिलीमीटर की गठान की सिकाई कर सकते हैं और उसके पास का जो नॉर्मल शरीर है, नॉर्मल बॉडी का हिस्सा है, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये जो आधुनिक तकनीक आई है, इसके अलावा हमारे पास रेडिएशन के इंजेक्शन आ गए कि वो जो दवाई है, अगर उस 2 दवाइयों को हम साथ में मिल के अगर शरीर में लगा देंगे तो वो जो रेडिएशन के पार्टिकल है वो सिर्फ Cancer की गठान में ही जाके बैठेंगे और लोकल रेडिएशन देके उसको ख़त्म कर देंगे। तो ये जितनी सारी नई तकनीक आई है, इससे Cancer का इलाज मुमकिन हो गया है। और ये सारा इलाज, खुशी की बात यह है कि हमारे यहाँ उपलब्ध है, इसके लिए हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है।